شری गनेशाय नमहा ये राशी फल चंदर राशी पर आदारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिति ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छटे भाव में रहेंगे इस दिन आप दूसरों की गलतियों को नजर अंदाज करें आप इस समय में दूसरों की छोटी छोटी गलतियों पर नाराज हो सकते हैं आपके अपनों से भी नाराज होने की संभावना रहेगी दोस्तो हर चीज़ को positive नजरीय से देखे हर situation को शान्ती से संबालने की कोशिश करे आप अपनी family के साथ रहे enjoy करे और अगर किसी चीज़ से परेशानी होती है तो उसे पूरे तरीके से नजर अंदाज करने की कोशिश करे इस तरीके से आप दिन का पूरा अंद उठा सकते है बिजनेस करने वालों के लिए दिन अच्छा रहेगा लेकिन कही निवेश ना करे और पैसों का लेंदेन करना नुकसान दाइक हो सकता है अगर काम में मन ना लगे तो परिशान ना हो क्योंकि आप सब कुछ संबाल लोगे आप काफी मेहनत करने वाली विक्ती है आप जैसे मेहनती लोगों को समस्याओं से बाहर निकलने के मार्ग मिल ही जाते है इस समय में अगर आप नया पार्टनर ढूर्ण रहे है तो आपको मिल सकता है दिन लवलाइप के लिए अच्छा रहेगा लेकिन किसी को प्रपोस करने के लिए ये समय ठीक नहीं है तो थोड़ा रुक जाना ही बेहतर रहेगा अपने पार्टनर से दूर ले जाने वाले रास्तों से आज आपको दूर ही रहना चाहिए तातकलिक आकरशन से बचे अगर किसी बात से पार्टनर से अनबन या जगड़ा हुआ है तो बढ़ने की संभावन रहेगी तो शान्ती बनाए रखने की कोशिश करे अगर स्टूडन्स की बात करे तो स्टूडन्स को इस वक्त अपना ज्यादा से ज्यादा ध्यान अपनी पढ़ाई पर देना है आप ख्यालों में खो सकते है या फिर आपका मन भटक सकता है बाहरी दुनिया की तरफ ज्यादा किचाव रहेगा लेकिन आपको अपनी पढ़ाई पर ही पूरा फोकस रखना है क्योंकि आपके जीवन में पढ़ाई सबसे महतोपुर्ण है पढ़ाई का यही सही समय है बाकी चीजों के मौके जीवन में बार-बार आने ही वाले है अगर आपके स्वास्थ की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो कमरदर्ध या पईरों में दर्ध की शिकायत रह सकती है, सरदी खासी होने की संभाव नहीं रहेगी, छोटी मोटी समस्याय रह सकती है, कोई चिंता करने वाली बात नहीं रहेगी योगा करे प्रानयाम करे अपने खान पान पर नियंतरन रखे और सुबह टहलने जाना ना भूले इस दिन आप केसर या चंदन का तिलक अपने माथे पर लगाते है तो आप शांत रहोगे आपके लिए लाबदायक रहेगा इस दिन हो सके तो मंदिर जरूर जाए भगवान से प्रार्थना करे और एक रुपे का सिक्का गुल्लक में जरूर डाले इस समय में आपके लिए हरे रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और आपके लिए इस दिन पाच अंक लकी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आपकी राए कमेंट सेक्शन में जरूर दिखे अगर आप चाहते है कि ये जानकारी आपके दोस्तों को भी मिले तो अभी इसी वक्त वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करे दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना बुले पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आपकी राइ कमेंट सेक्षन में जरूर लिखे अगर आप चाहते है कि ये जानकारी आपके दोस्तों को भी मिले तो अभी इसी वक्त वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करे दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना बुले पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आपकी राइ कमेंट सेक्षन में जरूर लिखे अगर आप चाहते हैं के ये जानकारी आपके दोस्तों को भी मिले तो अभी इसी वक्त वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करे दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना बुले पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद